Hello everyone, welcome back to Organised Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education G N C T of Delhi की तरफ से मिशन मैथमेटिक्स जो class10 के लिए है, 7 नवंबर 2022 का question of the day. तो क्या क्वेश्चन दिया गया हमें, फा-, बिंदु पाँच कॉमा माइनस छः की एक्स अक्ष से दूरी इकाइयों में ज्ञात करनी है, यानी कि find the distance in units of the point. ये हमें पॉइंट दिया हुआ है पाँच कॉमा माइनस छः, इसको हमें एक्स एक्सिस से डिस्टेंस बताना है यूनिट्स में। तो एक्स एक्सिस से डिस्टेंस बताने के लिए यानी कि जो वाई की वैल्यू होगी वो हमें हमारा आंसर हो जाएगा। जो जब हमने ये पॉइंट प्लॉट किया तो वाई पे जो होगा पॉइंट वो हमारा एक्स एक्सिस से डिस्टेंस फाइंड करने के लिए हम लिख लेंगे उसको। तो distance of the point five comma minus six from x axis कितना हो जाएगा, ये एक्स की वैल्यू ये वाई की, तो एक्स एक्सिस से क्योंकि हमें बताना है तो इसलिए हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, कितनी यूनिट, 6 यूनिट्स। अब ये क्या होता है, ये मान लीजिए हमारा ग्राफ है, हमें क्या दिया है फाइव, फाइव यानी कि ये एक्स एक्सिस पे पॉजिटिव 5 है तो 1 2 3 4 5, ये 5 हमारा यहाँ पर आ गया, ठीक है। और ये है माइनस सिक्स यानी कि वाई एक्सिस का पॉइंट है बट माइनस में है तो ये 1 2 3 4 5 6 इस तरीके से आएगा, यानी कि ये हो गया 6। तो ये 5 और ये माइनस सिक्स यानी कि ये पॉइंट हमारा कहीं यहाँ पे ड्रॉ होगा, ठीक है, ये पॉइंट यहाँ पे आया। अब हमें एक्स एक्सिस से बताया गया है, इस, पूछा गया है इसका डिस्टेंस इस पॉइंट का, ये जो पॉइंट है एक्स एक्सिस से कितनी दूर है, तो एक्स एक्सिस से तो जब हम ऐसे काउंट करेंगे ना ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, तो जब ऐसे हम आ रहे हैं तो ये कितने यूनिट्स आ रहे हैं हम नीचे, 1 2 3 4 5 6। तो इसलिए जो है जब हम एक्स एक्सिस से काउंट करते हैं तो हमारा वाई वाला जो पॉइंट होता है वो आंसर होता है, और जब वाई एक्सिस से काउंट करते हैं तो एक्स एक्सिस वाला, क्योंकि देखिए ये हमारा वाई एक्सिस है। अगर हम इससे एक बात करें कि इस पॉइंट की वैल्यू यहाँ पे ये कितने, अ, यूनिट्स जो है वो यहाँ पे है, तो वाई से अगर हम काउंट करेंगे तो जब हमें ये पॉइंट इद-, इतना इधर आने पे मिल रहा है तो 1 2 3 4 5 यानी कि 5 यूनिट्स जो है हमारा डिस्टेंस हो जाएगा वाई एक्सिस से। बट हमसे एक्स एक्सिस में पूछा गया था तो इसलिए एक्स एक्सिस से हमारे जो पॉइंट का डिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा, 6 यूनिट्स। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।